Welcome to onlyias. स्वागत है आप सभी लोगों का प्रीलिम बूस्टर न्यूज डिस्कशन में। आज बारह मई दो हज़ार बाईस है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा first article AIM prime playbook के बारे में है। AIM prime programme for researchers in innovation, market readiness and entrepreneurship. ये है क्या? ये नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया जाने वाला काइंड ऑफ प्लेबुक है। अब प्लेबुक का यहाँ पे मतलब क्या हुआ? प्लेबुक को आप एक रिसोर्स बुक के तौर पे देख सकते हैं, एक ऐसी रिसोर्स बुक जिसमें हमें मिल जाएंगी गाइडलाइंस और तरीके। किस प्रकार के तरीके? कुछ ऐसे तरीके जिनका इस्तेमाल कर सकते हैं academic researchers, entrepreneurship, entrepreneurs basically and incubators. Incubators का मतलब मैंने आपको कई दफ़ा बताया है। इंक्यूबेशन एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से आप किसी चीज़ को ग्रो करने में हेल्प करते हैं। जैसे कि मुर्गी अंडे को इंक्यूबेट करती है, मतलब अंडे को वो सभी परिस्थितियां देना कि उसमें से बच्चा निकल सके, चूजा निकल सके। वैसे ही अगर किसी इंडस्ट्री को, किसी स्टार्टअप को कोई भी एंटिटी ऐसी स्थिति दे कि वो ग्रो कर पाए, तो ऐसी एंटिटी को इंक्यूबेटर कहा जाएगा। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं एकेडमिक रिसर्चर्स, एंटरप्रेन्योर्स और इंक्यूबेटर्स की, कि वो साइंस बेस्ड एंटरप्राइज बना सकें। लैब टू मार्केट, आपने लैब में कुछ डेवलप किया है, कुछ इनोवेटिव, कुछ टेक्निकल, आप उसे कैसे मार्केट में लाके बेच सकते हैं, इस पूरी प्रक्रिया को कैसे फॉलो किया जाए, इसमें मदद करेगा एम प्राइम। तो एम प्राइम दो हज़ार इक्कीस के अप्रैल में लॉन्च किया गया अटल इनोवेशन मिशन के द्वारा, जो कि नीति आयोग का इनिशिएटिव है। Collaboration Bill and Melinda Gates Foundation का भी रहा। ये science based deep technology ideas को मार्केट तक लाने में मददगार साबित होगा, जैसे कि हम बात कर रहे थे। तो एम प्राइम क्या है? इसके माध्यम से ट्रेनिंग और गाइडेंस दिया जा सकेगा बारह महीनों तक के पीरियड के लिए, और उसका पूरा प्रावधान इस पूरे प्लेबुक में मिल जाएगा। फोकस एरिया रहेगा science based, knowledge intensive, deep technology entrepreneurship. इसे हम इंप्लीमेंट करेंगे वेंचर सेंटर्स के माध्यम से। वेंचर सेंटर क्या होता है? वेंचर सेंटर इंडिया का leading science based business and inventive enterprise incubator है। इंक्यूबेटर का मतलब मैंने, मैंने आपको बता दिया। एंटरप्राइज इंक्यूबेटर है मतलब ये एंटरप्राइजेस को मदद करते हैं कि वो ग्रो कर पाए, और ये पुणे में लोकेटेड है वेंचर सेंटर। तो ये इंप्लीमेंट करेगा एम प्राइम को। ये इंक्यूबेटर जो है ये नॉन प्रॉफिट इंक्यूबेटर है, ये फायदा नहीं कमाते, रेदर कोशिश करते हैं कि भारत ग्रो करे। C S I R National Chemical Laboratory जो है वो इसको होस्ट करती है, और ये पुणे नॉलेज जो क्लस्टर है उसका भी पार्ट है। वेंचर सेंटर जो है वो एक पार्टनर इंक्यूबेटर भी है department of science and tech, BIRAC और आईडेक्स के साथ। चर्चा अटल इनोवेशन मिशन के बारे में हो रही थी, तो इस पर देखिए दो हज़ार उन्नीस में प्रश्न भी पूछा जा चुका है। सीधा सा सवाल था, किसने सेटअप किया है? सही जवाब आसान था, नीति आयोग। जिसने पढ़ा था उसने आसानी से कर लिया था, जिसने नहीं पढ़ा उसके लिए तो मुश्किल हो ही जाएगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल Odessa के बारे में है। रशियन फोर्सेस ने अभी हाल ही में मैसिव अटैक किया Odessa का जो बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है वहां पर। इसके माध्यम से वो बेसिकली जो वेपन्स का शिपमेंट है या सप्लाई लाइन है यूक्रेन के लिए, उसको कट करने की कोशिश कर रहे थे। यूक्रेन देखिए यहाँ पे इसकी कैपिटल कीव है। साउथ में आएंगे तो ब्लैक सी के नॉर्थ वेस्ट में आपको Odessa ये पोर्ट मिलेगा और सिटी मिलेगी। इसका इस्तेमाल अभी तक यूक्रेन कई प्रकार के वेपन्स को अलग अलग देश जो उनको सपो, सपोर्ट कर रहे हैं, समर्थन दे रहे हैं, उनसे लेने में कर रहा है। Odessa या फिर Odessa, इसके ऊपर अटैक किया गया रशिया के द्वारा इसी पॉइंट ऑफ व्यू से कि इनकी सप्लाई चेन काट दी जाए। तीसरा मोस्ट पॉपुलर सिटी है और यूक्रेन की म्यूनिसिपैलिटी है, एक मेजर सी पोर्ट है, ट्रांसपोर्ट का हब है, जहां से वो अभी तक अपना ट्रेड भी करते रहे हैं। जैसा कि हम बात कर रहे थे कि ब्लैक सी के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में है, वो तो आपको मैप में दिख भी रहा है। जो सिटी है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर है Odessa रीजन का, Odessa रायन का और Odessa ओब्लास्ट का, ये प्रांत है बेसिकली वहाँ का। जो Odessa है उसे कई बार pearl by the sea, southern capital, Odessa mama, the humour capital या सदर्न पाल्मायरा के नाम से पुकारा जाता है। तो कई सारे मेटाफोरिकल नाम हैं Odessa के। Odessa एक वार्म वाटर पोर्ट है। अगर हम Odessa सिटी की बात करें तो Odessa सिटी में केवल Odessa पोर्ट नहीं है बल्कि पोर्ट योजने भी है, और ये ये जो पोर्ट योजने है ये एक सिग्निफिकेंट ऑयल टर्मिनल है जो आसपास का पूरा एरिया है उसके लिए। आगे बढ़ने से पहले समझ लेते हैं ONLYIAS की एक ऑफलाइन इनिशिएटिव के बारे में, that is all India free mock test. अब आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया सी सुविधा उपलब्ध है कि आप ONLYIAS में ऑफलाइन में जाके अपना टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये दिन दिया गया है पंद्रह मई का, साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, एक से तीन और साढ़े चार से साढ़े छः के स्लॉट्स अवेलेबल हैं। आप अपनी सीट रिजर्व कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन के माध्यम से और जाके ऑफलाइन में अपना टेस्ट दे सकते हैं। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो ONLYIAS का जो ऑफिस है वो ओल्ड राजेंद्र नगर में है, जिसका एड्रेस यहाँ पे दिया भी गया है। ठीक है, हमारा next article integrated battle groups के बारे में है। हाल ही में आर्मी ने कुछ फॉर्मेशंस आइडेंटिफाई किए हैं जहां पर हम डेवलप करेंगे इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स, जैसे कि वेस्टर्न फ्रंट और नॉर्दर्न बॉर्डर्स। यहाँ पे हम एजाइल इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स तैयार करेंगे। एजाइल का मतलब होता है चुस्त दुरुस्त या फिर बिल्कुल फुर्तीला। अब ये इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स क्या होते हैं, यहाँ पे पहले आपको मतलब समझना होगा इंटीग्रेटेड का। जब हम बात करते हैं आर्मी की, तो आर्मी में आपको बहुत सारे इसेंशियल एलिमेंट्स मिलते हैं, जैसे कि इन्फेंट्री, आर्मर्ड व्हीकल्स का group, artillery, air defence system, tanks. अब सपोज करिए कि इन्फेंट्री अवेलेबल है, सैनिक अवेलेबल है, लेकिन आर्टिलरी गन्स का जो ग्रुप है वो अभी नहीं आया है, या फिर टैंक्स को जो लीड करने वाला ग्रुप है वो नहीं आया है, तो इन्फेंट्री अकेले लड़ने नहीं जा सकती। इन that case जब ये लड़ने जाएंगे तो सभी एलिमेंट्स का वहां पे प्रेजेंट होना जरूरी है, तभी तो लड़ाई हो पाएगी, या फिर हम डिफेंस या ऑफेंस कर पाएंगे। इन that case कई दफा कोऑर्डिनेशन की कमी विद इन आर्मी भी आपको देखने को मिल जाएगी। हमें इन जनरल ऐसा लगता है कि कोऑर्डिनेशन का lack majorly army, navy या एयरफोर्स में होता है, विद इन आर्मी भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। हमारा प्लान ये है कि चूंकि जो हमारी आर्मी होती है उसकी जो अलग अलग कमांड्स हैं या फिर उसका जो स्ट्रक्चर है वो कई दफ़ा इतना कॉम्प्लेक्स होता है कि उनका मोबिलाइजेशन मुश्किल हो जाता है। बहुत सारे soldiers, infantry, armoured vehicles, artillery, tanks एक साथ इन्हें अचानक से मोबिलाइज करवाना हो तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, कोऑर्डिनेशन की कमी देखने को मिलेगी। लेकिन कई दफ़ा ऐसी ज़रूरत होती है। ऐसी ज़रूरत के केस में हमें चाहिए कुछ खास, कुछ अलग, जिसमें ये सब कुछ इंटीग्रेटेड हो। मतलब एक ऐसा ग्रुप जहां पर ये यूनिट्स अलग अलग ना हो, बल्कि ये सभी यूनिट्स इसी में हो। ये बहुत बड़ी यूनिट ना हो, ये इतनी हो कि आसानी से हम इसे जब चाहें जहां चाहें भेज सकें, एक स्पेशल ऑपरेशन के लिए, स्पेशल डिफेंस के लिए। और ऐसे ही ग्रुप को कहा जाता है इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप। समझ में आ गया इसमें हम इंटीग्रेट क्या कर रहे हैं? नेवी और एयरफोर्स हम इसमें इंटीग्रेट नहीं कर रहे, हालांकि आर्मी के पास भी अपना एयर डिफेंस होता है, वो इसमें इंटीग्रेट हो जाएगा। बाकी जो उसकी अलग अलग यूनिट्स हैं, infantry, armoured vehicles, tanks, artillery, air defence, इन सब को हम एक ही ग्रुप में इंटीग्रेट कर देंगे and that will be integrated battle group. ये ब्रिगेड साइज के होते हैं। अब ब्रिगेड साइज का क्या मतलब होता है? ये स्ट्रक्चर है आर्मी का। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर मिलते हैं ऑपरेशनल कमांड्स, ये सबसे बड़े होते हैं, लेकिन ये बहुत ईजिली एक जगह से दूसरी जगह मोबिलाइज नहीं किए जा सकते। इसके नीचे आते हैं कॉप्स। कॉप्स वो सबसे बड़ी विंग होती है जो आसानी से मोबिलाइज की जा सकती है। इसके नीचे आते हैं डिविजन्स, then brigade. यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि जो हम इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स बनाएंगे वो ब्रिगेड के लेवल के होंगे, मतलब जितने सोल्जर्स ब्रिगेड में होते हैं इन जनरल इतने रिसोर्सेस या सोल्जर्स को हम यहाँ पे उसी साइज में इंटीग्रेट कर देंगे। लेकिन ये एजाइल होंगे, चुस्त होंगे, सेल्फ सफिशिएंट कॉम्बैट फॉर्मेशन होगा, मतलब इन्हें अलग अलग यूनिट्स का इंतजार नहीं करना होगा, इनके पास सब कुछ होगा। इन्हें फ्रेम किया जाएगा नीड के हिसाब से, थ्रेट कैसा है, टेरेन कैसा है, टास्क क्या है, इन तीन टी का इस्तेमाल करके इन्हें तैयार किया जाएगा। इनको लॉजिस्टिक्स कम चाहिए होंगे, ये बारह से अड़तालीस घंटों में कहीं भी जा सकेंगे। इन जनरल इसमें पांच हजार सोल्जर्स होते हैं और इन्हें आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पूरी सुविधाओं के साथ हम मोबिलाइज कर सकते हैं। ये डिफेंस और ऑफेंसिव दोनों प्रकार के ऑपरेशंस में शामिल हो सकते हैं। आई बी जी को हेड किया जाएगा मेजर जनरल के द्वारा। और देखिए आर्मी में जो स्टैटिक फॉर्मेशन होता है वो सबसे बड़ा तो कमांड का होता है, जैसा मैंने आपको बताया, लेकिन वो फॉर्मेशन जो आसानी से मोबिलाइज किया जा सकता है वो है कॉप्स। इसके बाद आते हैं डिविजन्स और फिर आते हैं ब्रिगेड। और हम यहाँ पे ब्रिगेड साइज के बैटल ग्रुप्स को बनाने की बात कर रहे हैं। हमारा next article P M wani across hundred railway stations के बारे में है। अभी हाल ही में रेल टेल ने पीएम वानी को हंड्रेड रेलवे स्टेशंस तक पहुंचा दिया है एंड that's why वो न्यूज में आए। Prime Minister WiFi access network interface, यहाँ पर सौ रेलवे स्टेशन पर दो हज़ार तीन सौ चौरासी वाईफाई हॉटस्पॉट लगा के बाईस राज्यों को कवर करते हुए इंटरनेट सर्विस दी गई। रेलटेल जो कि एक मिनी रत्ना कैटेगरी की कंपनी है, पी एस यू है, उसने इसे लॉन्च किया है। ठीक है, यहां पर देखिए इसके माध्यम से वाईफाई नेटवर्क को अगर किसी एंड्रॉयड यूजर को एक्सेस करना है तो उन्हें वाई डॉट एक एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल करना होगा और इसके माध्यम से वो रेलवे के दौरान अपनी इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी अटेन कर सकते हैं। हमारा next article tissue culture plant के बारे में है। हाल ही में सेंटर ने agriculture and the processed food product export development authority यानी कि अपेडा के साथ मिलकर एक वेबिनार कंडक्ट किया Tissue Culture plants के ऊपर। हमारा फोकस ये है कि हम Tissue Culture plants का जो एक्सपोर्ट है उसे बढ़ा सकें। Tissue Culture plants क्या होते हैं? कल्चर का मतलब होता है ग्रो करवाना। यहाँ पे बेसिकली हम एक कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर में जो प्लांट्स हैं उन्हें कल्चर करते हैं। इसके लिए हम प्लांट्स के टिश्यूज का इस्तेमाल करते हैं। It's very simple. एक पेड़ है, आप इस पेड़ की एक पत्ती ले लीजिए और इस पत्ती का एक छोटा सा हिस्सा लेकर उसका जो टिश्यू है उसको लैब में लेकर जाइए, उसकी सेल्स को लैब में लेकर जाइए, उसके टिश्यूज का इस्तेमाल करके आप ऐसे ही कई सारे जार्स में कई सारे पौधे तैयार कर लीजिए। इसे कहा जाएगा Tissue Culture plant. मतलब आपने किसी प्लांट के टिश्यू को उठाया, आप उसे लैब में लेकर गए, आपने उसे कल्चर किया और प्लांट तैयार कर दिया, तो Tissue Culture plant हो गया ना। अब जब हम Tissue Culture plant बनाते हैं तो इसमें हम प्लांट का सीड, ऑर्गन, एक्सप्लांट, टिश्यू, किसी भी चीज या सेल, उसे chemically defined synthetic nutrient medium में तैयार करते हैं। यहाँ पे हम कंट्रोल करते हैं लाइट, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को। कुल मिला के हम ऐसे प्लांट्स को एक कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर में तैयार करते हैं। ये तो स्पेसिफिकेशन है। फायदा ये होता है कि आप बहुत ही जल्दी मेच्योर प्लांट तैयार कर सकते हैं। दूसरा कि यहाँ पे डिसीज, पेस्ट या पैथोजेंस के ट्रांसमिट होने की संभावना कम होती है। ऐसा संभव है कि एक पेड़ जिसके टिश्यूज हमने लिए, हम उससे जो Tissue Culture plant बनाए वो उस डिसीज से फ्री हो जो डिसीज इसमें है। यहां पर हम इसके वो टिश्यूज ले सकते हैं जो न्यूली बिल्ट हो रहे हैं, जैसे कि आप बिल्कुल नई पत्तियां उठा लीजिए, वो नई पत्तियां जहां पर टिश्यूज का लगातार डिवीजन हो रहा है, तो वो फ्रेश टिश्यूज हैं या फ्रेश सेल्स हैं। जब आप उनका इस्तेमाल करके Tissue Culture plant तैयार करेंगे तो उसमें चूंकि लेटेस्ट डिविजन्स हैं, नए डिविजन्स हैं, तो जो नया प्लांट तैयार होगा उसमें वो बीमारी नहीं आएगी जो इस पेड़ में है। इन जनरल आपको कंफ्यूजन हो सकती है कि जब हम उसी पेड़ का टिश्यू इस्तेमाल कर रहे हैं तो बीमारी क्यों नहीं आएगी, क्योंकि हम वहां पर वो पत्तियां इस्तेमाल करेंगे या वो पार्ट इस्तेमाल करेंगे पेड़ का जो बहुत ही तेजी से डिवाइड हो रहा है, जिसके टिश्यूज या जिसके सेल्स बहुत तेजी से डिवाइड हो रहे हैं, तो उसको इस्तेमाल करके अगर हम बनाएंगे Tissue Culture plant तो डिसीज नहीं जाएगी। जेनेटिक प्लांट का मटेरियल हम आसानी से स्टोर कर पाएंगे। अपेडा इसके लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस भी देता है कि हम quality tissue culture planting material export कर पाएं। दो हज़ार बीस इक्कीस में हमने सत्रह पॉइंट एक सात मिलियन का ये एक्सपोर्ट किया, जिसमें पचास परसेंट तो हमने नीदरलैंड्स को ही किया। हमारा जो एक्सपोर्ट होता है ये दस देशों में, जिनमें टॉप पे जो दस कंट्रीज हैं उनमें नीदरलैंड्स है, U S A, Italy, Australia, Canada, Japan, Kenya, Senegal, Ethiopia और नेपाल। इन्हें हम Tissue Culture plants या उसका मटेरियल एक्सपोर्ट करते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल W Boson के बारे में है। रिसर्चर्स जो collider detector at Fermilab यानी कि सी डी एफ है, फर्मी लैब में बेसिकली उन्होंने अभी अनाउंस किया है कुछ पार्टिकल एनॉमली W Boson को लेकर।
उन्होंने कहा कि उन्होंने W Boson का जो मास है उसे बहुत प्रिसाइसली मेजर किया और इसके पहले तक जो उन्हें लगता था कि इसका मेजरमेंट होगा, ये मेजरमेंट वैसा नहीं आया है, या जो स्टैंडर्ड पार्टिकल फिजिक्स की थियरी बताती है कि ऐसा होना चाहिए वो नहीं हुआ। So it's kind of anomaly, मतलब जैसा होना चाहिए वैसा नहीं हुआ। बात करते हैं W Boson के बारे में। W Boson को नाइनटीन एटी थ्री में for the first time CERN के लेबोरेटरी में डिटेक्ट किया गया। हालांकि इसके पहले मैथमेटिकल थ्योरीज तो W Boson के बारे में थी, लेकिन इसे प्रैक्टिकली डिटेक्ट किया गया नाइनटीन एटी थ्री में। जो ये लेबोरेटरी है ये फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बॉर्डर पे है। ये बहुत ही फंडामेंटल पार्टिकल है, एक बहुत ही बेसिक पार्टिकल है। ये वो पार्टिकल है जो वीक फोर्स जनरेट करता है। देखिए, वीक फोर्स वो फोर्स होता है जो किसी भी पार्टिकल के डिवीजन को कॉज करता है। ये फंडामेंटल फोर्सेस में से एक है जो यूनिवर्स के बिहेवियर को अफेक्ट करते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ग्रेविटी या फिर स्ट्रॉन्ग फोर्स। वैसे ही जेड Boson एक वीक फोर्स है जो कि दुनिया सॉरी यूनिवर्स में जो भी मैटर्स बिहेव करते हैं उनको कॉज करता है। बाकी के जो फोर्सेस हैं वो चीज़ों को बाइंड करते हैं, जोड़ते हैं। वीक फोर्स उनके टूटने में मददगार साबित होता है और इसी से तो नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया होती है, क्योंकि वहां पे वीक फोर्स होता है तो जो एटॉम्स होते हैं वो टूटते चले जाते हैं, इससे भी एनर्जी निकलती है और तारों को या स्टार्स को एनर्जी मिलती है। तो जो W Boson होता है वो इलेक्ट्रिकली चार्ज होता है, बहुत ही तेजी से इसमें चेंजेस हो जाते हैं। ये कैपेबल है प्रोटॉन को न्यूट्रॉन या न्यूट्रॉन को प्रोटॉन में स्विच कर देने को लेकर। काफी वीक फोर्स है, इसीलिए न्यूक्लियर फ्यूजन को भी कॉज करता है, जिससे स्टार्स को एनर्जी मिलती है। जो अभी हमें मिला वो एलिमेंट्री पार्टिकल फिजिक्स का जो स्टैंडर्ड मॉडल है उससे थोड़ा अलग मिला। जो एलिमेंट्री पार्टिकल फिजिक्स का स्टैंडर्ड मॉडल है ये बताता है कि पार्टिकल्स को कैसे बिहेव करना चाहिए, या अभी तक जो हमें जानकारी है उसके अकॉर्डिंग पार्टिकल्स का बिहेवियर कैसा होता है। इसके लिए ये मैथमेटिकल सिमेट्रीज का इस्तेमाल करते हैं और लगातार एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल से कैसे जुड़ता है, कैसे इंटरेक्ट करता है, उसका एक स्टैंडर्ड सा मॉडल उन्होंने डेवलप कर रखा है। जब भी इससे कुछ हटके होता है तो हम कहते हैं एनोमली क्रिएट हो गई, मतलब वैसा नहीं हुआ जैसा स्टैंडर्ड मॉडल के अकॉर्डिंग होना चाहिए। चूंकि स्टैंडर्ड मॉडल बताता है कि फाइनाइट नंबर में फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं जो आपस में एक डिफरेंट तरीके से बिहेव करते हैं, लेकिन यहाँ पे जेड Boson से जो हमें मिला वो थोड़ा सा अलग है। स्टैंडर्ड मॉडल की कुछ दिक्कतें हैं, जैसे कि ये electromagnetic, weak nuclear force, strong nuclear force और ग्रेविटेशनल इंटरेक्शंस के बारे में तो बताता है, लेकिन ग्रेविटी के बारे में ये ढंग से जानकारी नहीं देता। ग्रेविटेशनल इंटरेक्शंस का तो जिक्र है, लेकिन ग्रेविटी की अच्छे से जानकारी ये देता नहीं है। दूसरा कि डार्क मैटर पार्टिकल्स के बारे में भी इसके पास कुछ खास नहीं है, इसीलिए अक्सर जब भी कुछ नया निकल के आता है तो पता चलता है कि स्टैंडर्ड मॉडल में अनॉमली आ गई, क्योंकि जो हमने सोचा था वो नहीं हुआ।
यहाँ पे देखिए हिग्स Boson के संबंध में एक क्वेश्चन है। हिग्स Boson को प्रैक्टिकली दो हज़ार बारह में डिटेक्ट किया गया, यद्यपि इसके बारे में थियरीज तो बहुत पहले से थी, तो दो हज़ार तेरह में इस पर प्रश्न आ गया, पूछा गया कि ये जो हिग्स Boson हमने सर्च किया, ढूंढा, इसके एग्जिस्टेंस को डिटेक्ट करने के बाद हमें क्या फायदे मिलेंगे। तो पहला तो ये था कि हमें मदद मिलेगी जो एलिमेंट्री पार्टिकल्स हैं वो कैसे मास गेन करते हैं उसमें, ये बिल्कुल सही था, बाकी दोनों गलत थे। हिग्स Boson एलिमेंट्री पार्टिकल्स को मास देने में कैसे मददगार साबित होता है, इसके बारे में कभी मौका मिलेगा तो फिर चर्चा करेंगे, क्योंकि ये अपने आप में थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव पार्ट हो जाएगा। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो अंडमान निकोबार आइलैंड्स के बारे में है। Ministry of Environment Forest and Climate Change ने वहां पे कुछ रेगुलेशंस को लोअर किया है, ईज किया है, जिसके तहत अब गैस पावर्ड प्लांट्स वहां पे लगाए जा सकेंगे। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के बारे में बात करें तो इन्हें आप तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हो, नॉर्थ, मिडिल एंड साउथ। जो डंकन पास पैसेज है वो लिटिल अंडमान को साउथ अंडमान से अलग करता है। देखिए ये है लिटिल अंडमान और ये है साउथ अंडमान, इसके बीच में यहाँ पे है डंकन पैसेज, ठीक है। दूसरी इंफॉर्मेशन जो यहाँ पे दी गई है that is ten degree channel जो है वो जो निकोबार ग्रुप है साउथ में उसको ग्रेट अंडमान ग्रुप से अलग करता है। तो देखिए यहाँ पे है टेन डिग्री चैनल जो अंडमान को निकोबार से अलग कर देता है, ठीक है। यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, पोर्ट ब्लेयर कैपिटल है, आप जानते हो। ग्रेट निकोबार सबसे बड़ा है। यहाँ पे देखिए बिल्कुल साउथ में जाएंगे तो आपको ग्रेट निकोबार दिख जाएगा ना, ये है ग्रेट निकोबार जो सबसे बड़ा है और ये सुमात्रा के सबसे नज़दीक में है। यही दो हज़ार सत्रह में प्रश्न आया था यूपीएससी का कि ग्रेट निकोबार के नज़दीक में सबसे नज़दीक में क्या है, और सही जवाब सुमात्रा ही था। यहाँ पे ये टर्शरी सैंडस्टोन या लाइमस्टोन से बने हैं आइलैंड्स, बैरन और नारकोंडम आइलैंड दो जो आइलैंड्स हैं बेसिकली ये वोल्केनिक आइलैंड्स हैं, पोर्ट ब्लेयर के नॉर्थ में मिलेंगे। भारत में यही दो ऐसे एक्टिव वोल्केनोज हैं जो अवेलेबल हैं। मेनलैंड इंडिया में तो कोई भी एक्टिव वोल्केनो नहीं है। यहाँ पे देखिए एक प्रश्न है दो हज़ार चौदह में पूछा गया था, टेन डिग्री चैनल किसे अलग करता है? आसान सा सवाल था, अंडमान एंड निकोबार को। रिविजन करेंगे, Aim prime special purpose vehicle के तहत ये इंप्लीमेंट किया जाएगा, गलत है, हमने डिस्कस किया था कि इसे वेंचर सेंटर इंप्लीमेंट करेगा ना। दूसरा है Odessa, रशिया में नहीं है, यूक्रेन में है। Integrated battle group major general head करेंगे, सही है। W Boson nineteen eighty three में सर्न में डिस्कवर किया गया, ये सही है। अंडमान निकोबार आइलैंड, अनाईमुडी मीक अनाईमुडी पीक जो है नॉर्थ अंडमान में हाईएस्ट पीक है, गलत है, ये तो साउथ इंडिया में आपको मिलेगी, तो ये तो गलत ही हो गया। ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है, उम्मीद करते हैं ये आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। So that's all for now, thank you very much.